ओम नमस्षिवाय आज बात करेंगे क्लीम मंत्र की क्लीम मंत्र के क्या फाइदे हैं किसे करना चाहिए और कितने संख्या में करना चाहिए और इससे आपके जिवन में क्या बहतरी आ सकती है तो क्लीम मंत्र को प्रती दिन 108 बार करना चाहिए अगर आप क्लीम मंत्र का जाब करते हैं 108 बार रोज तो आपके जीवन से स्ट्रेस नाम का जो किटाणू है वो दूर हो जाएगा किसी भी तरह का आपके उपर तनाव नहीं रहेगा और इससे आपके अंदर एक ऐसी ऊर्जा उत्पन्न होगी जो कि आपके संपर्क में आने वाले किसी को भी अपने वश में कर देगा जहां भी आप जाएंगे वहां पर आपका प्रकाश कुछ ऐसा होगा कि आप से बात किये बिना कोई रह नहीं पाएगा अगर सभा को मोहित करना हो तो इस मंत्र का जाप निरंतर 108 बार करते रहिए इससे आप सभा को भी मोहन कर सकते है इसके बाद आता है कि किसको करना चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए ये मंत्र कोई भी कर सकता है क्लीम मंत्र काली माता का मंत्र है और क्रिश्न का भी तो इसको कोई भी कर सकता है और इसमें आपको लाब ही मिलेगे इसमें कोई हानी नहीं होगी क्लीम मंत्र आपको प्यार, पैसा और धन दौलत सब दे सकता है इस मंत्र का प्रयोग आप अपनी इच्छाओं की पूर्ती के लिए भी कर सकते हैं क्लीम मंत्र का जाप अगर निरंतर आप 108 की संख्या में रोज करते हैं तो जो भी आपकी मनोकामनाई होंगी वो कुछी दिनों में पूरी हो जाएंगी लेकिन आपको ये निरंतर करना होगा एक भी दिन नागा नहीं करना है और इसको मंत्र को जाप करते रही 108 बार तो प्रकरती में जितनी भी शक्तियां हैं वो आपकी हित में काम करेंगी क्लीम मंत्र जैसा और कोई मंत्र नहीं है और इसकी शक्तिया इतनी अपार हैं कि मैं पूरी जिंदगी इसका बखान नहीं कर सकता 108 बार रोज क्लीम मंत्र जबने से आपकी जितनी भी मुरादे हों जितनी भी आपकी कामनाई हों सारी पूरी हो सकती है अगर किसी तरह की जानकारी चाहिए तो मुझे कॉल किजीगा ठन्यवाद